हेलो बच्चो बच्चो आज हम डिसकस करेंगे आपके साथ आपके अकाउंटेंसी का सबसे इंपॉर्टेंट चेप्टर जिसका नाम है फाइनेंशल स्टेटमेंट जिसमें पूरी की पूरी कॉनसेप्चुल अंडरस्टैंडिंग में आपको सिखाऊंगा और ये चेप्टर के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है इन फाक्ट जो बच्चे इस वीडियो को क्लास 11 के बाद भी देखेंगे तो उनके भी ये BBA, B.com और बहुत सारे एंटरेंसे के अंदर भी यूस्वल चेप्टर रहेगा तो इस वीडियो को पूरा एंड तक ध्यान से देखना इसम करते हैं, फिर लेजर करते हैं, ट्राइल बैलन्स बनाते हैं, तो ट्राइल बैलन्स बनाने के बाद फिर हम फाइनल अकाउंट्स बनाते हैं, फाइनल अकाउंट्स का मतलब होता है कि ये हमारे अकाउंटिंग साइकल का या अकाउंटिंग प्रोसेस का आखरी स्टेप है, तो ये chapter की शुरुवात वहां से होती है, तो journal आप सीख चुके, ledger आप सीख चुके, trial balance आप सीख चुके, तो ये chapter हमें क्या सिखाता है, कि कैसे अब आखरी काम करना है, सबसे last पड़ाओ करना है, तो इसलिए आप देखते हैं कि ये chapter वैसे भी, technically class 11th का आपका last chapter होता है, तो आप process के बिलकुल अंत में पहुँच चुके होते हो, इस chapter में, तो देखते हैं कि इसके अंदर क्या क्या राते होते हैं, तो जैसे हम देखते हैं कि एक accounting year है, है न एक वर्ष होता है, तो इस एक वर्ष में हम इतनी सारी business की transactions करते हैं, उन transactions को हम record करते हैं, यानि journal करते हैं, उन transactions की हम posting करते हैं, यानि कि हम ledger करते हैं, या न classifying, फिर साल जब हमारा खतम हो जाता है, यानि year के end पर आकर, तब हम क्या करते हैं, summary statement बनाते हैं, यानि कि trial balance बनाते हैं, और फिर उस trial balance को बनाने के बाद, हम अपने final accounts बनाते हैं, जो आप ये chapter पढ़ रहे हो, तो basically ये chapter जो इसका relevance होता है, year के end पर, यानि साल के end में, बिलकुल last में जाके हम, अपने final accounts को prepare करते हैं, ये इसमें बात आपको बताई जा रही है, ठीक है न, तो इस chapter इसलिए बड़ा ही interesting, और बड़ा ही important chapter है, तो सारा process होने के बाद, हमारा final accounts prepare किया जाता है, ठीक है, अब सबसे पहला topic, जो मुझे आपके साथ cover करना है, वो हो सकता है, आपने पहले पढ़ा हो, नहीं भी पढ़ा हो, तो अभी दुबारा से अच्छे से हो जाएगा, और इसके फिर मैं quizzy questions भी आप से पूछू हूँ, तो तयार रहे हैं, topic का नाम है capital expenditure और revenue expenditure, यानि simple भाशा में बोलें, तो खर्चे हैं दोनो, expenditure हैं दोनो, बात करूँ अगर capital expenditure की, तो अगर आप कोई fixed asset खरीदते हो, तो उसको बोलते हैं capital expenditure, लेकिन अगर आप कोई रोज मर्रा का खर्चा करते हो, day-to-day nature का खर्चा करते हो, तो उसको बोलते हैं revenue expenditure, दूसरी चीज, capital expenditure की अवधी, यानि time period जो है आम तोर पे लंबा होता है, उसका benefit आपको 5 साल, 10 साल, 15 साल, 20 साल के लिए मिलते हैं, आपने machine खरीदी, equipment खरीदा, तो 15 साल चलेगा, लेकिन revenue expenditure जो होता है, उसका benefit आपको एक ही period के अंदर खतम हो जाता है, या माना जाता है, एक साल के अंदर-अंदर खतम हो जाता है, इसके अलाबा तीसरा, अगर मैं capacity की बात करूँ, तो capital expenditure, business की earning capacity भढ़ा देते हैं, आपने कोई नई machine खरीद ली, आपने कोई नय equipment खरीद लिया, तो उससे आपकी पैसा कमाने की शमता बढ़ जाती है, production की या earning की capacity भढ़ जाती है, लेकिन revenue खर्चे जो होते हैं, छोटे मोटे खर्चे रोज मर रहा के, वो आपको करने पढ़ते हैं, सिर्फ अपनी earning को maintain करने के लिए, इसी तरह है, अगर मैं amount की बात करूँ, तो capital expenditure का मतलब होता है, मोटा खर्चा, यानि की इसमें जादा amount involved होता है, revenue expenditure का मतलब है, छोटा खर्चा, तो इसमें कम amount, आम तोर पे छोटा amount involved होता है, तो ये इस तरह के कुछ basic differences है, और देखते हैं, और के difference हो सकते हैं, capital expenditure जब हम करते हैं, तब हम किसे debit करते हैं, ये important है आपके रहे, तब हम asset को debit करते हैं, यानि की आपने machine खरीदी, तो machine debit, आपने equipment खरीदा, तो equipment debit है ना, लेकिन जब हम कोई छोटा-mोटा खर्चा करते हैं, आपने rent पे कर दिया, आपने salary पे कर दिया, आपने कुछ और छोटा खर्चा कर दिया, तो फिर उस case में हम खर्चे को ही debit करते हैं, तो ये हो गया debit का difference, इसके बाद record कहा करना है, अब capital expenditure का मतलब है, मोटा खर्चा आपने asset खरीदा, तो इसको हम balance sheet के अंदर, asset side पे represent करेंगे, और छोटा खर्चा जो होता है, बहुत ही simple examples है, देखो, आपने land खरीदी, building खरीदी, machine खरीदी, furniture, plant, goodwill, ये सच जितने भी आप fixed assets सोच सकते हो, वो सब खरीदने को हम कह से कह देते हैं, capital expenditure है, जबकि revenue expenditure का मतलब होता है, कुछ छोटे मोटे, रोज मर्रा types जोजाले खर्चे, आपने rent पे करा, आपने commission पे करा, आपने salary पे करी, आपने wages पे करा, एटसेक्टर, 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 तो ये basically, capital और revenue expenditure का मोटा-मोटा difference होता है, ठीक है न? अब इसी तरह बिलकुल इसका उल्टा, वो भी एक बार discuss कर लेते हैं, पहले, receipt, receipt का मतलब हमको पैसे मिले, लेकिन पैसे मिलने को भी हम, दो तरह से categorize कर लेते हैं, capital receipt और revenue receipt, capital receipt का मतलब हो गया, कि हमारे लिए मोटी receipt और revenue receipt का मतलब हो गया, हमारे लिए छोटी receipt, तो वो भी एक बार देख लेते हैं, अब revenue receipt और capital receipt में देखो, revenue receipt का मतलब है जो हमारी रोज मर्रा की business activity करके हमने पैसा कमाया उसको हम बोलते है revenue receipt लेकिन जो हमने मालो अपना asset बेच दिया कोई ऐसा काम करा जो हमारा main काम नहीं है तो वहां से जब हमने पैसा कोई receive कर लिया तो उसको हम बोलते है capital receipt तो जैसे आप example भी देख सकते हो आपने अपनी कोई machine बेच दी तो यह आपका कोई रोज मर्रा का काम नहीं है तो इस receipt को हम capital receipt कहते है लेकिन आप अपने goods बेचते हो आपको कहीं से commission मिलता है या जो आप day to day nature में अपने business में main काम करते हो वहाँ से अगर आपको कोई पैसे मिलते हैं तो उसको हम कहते है revenue receipt तो यह basic छोटा सा difference होता है capital receipt और revenue receipt का main चीज revenue receipt जो होता है उसको हम P&L account में show करते है capital receipt जो होता है उसको हम balance sheet के अंदर liabilities में mainly show करते है तो यह भी difference हमें याद रहेगा अब कुछ examples यहाँ पर आएं है अब मैं आपसे पूछूँगा one by one की यह examples क्या होंगे कि क्या यह capital है क्या यह revenue है तो अब आपको होना है तयार चलो तो आपसे शुरू करेंगे सबसे पहले लिखे है amount spent on overhauling a second hand scooter purchased आपने एक second hand scooter खरीदा और उस second hand scooter को खरीदने के बाद उसमें overhauling करी तो यह खर्चा कैसा खर्चा होगा आपके हिसाब से आपको बस खाली C लिखना है या R लिखना है मैं समझ जाऊंगा ठीक है very good तो यह होता है हमारा capital expenditure perfect क्योंकि जब भी हम कोई second hand asset खरीदते हैं तो उसी asset को खरीदने के time पर जो भी छोटा मोटा खर्चा करते हैं वो भी सब capital expenditure ही होता है दूसरा amount paid for installation of new machine आपने नई machine को install करने के लिए कुछ खर्चा करा तो यह कौन सा खर्चा होता है very good यह भी होता है capital expenditure क्योंकि आपने machine को खरीदा और फिर खर्चा करा उसके बाद है repairs to machinery आपके बाद machine रखी हुई है उस machine को आपने repair करवाया यानि कि उसमें कुछ छोटा मोटा अपना काम आपने करवाया very good तो यह होता है revenue expenditure क्योंकि यह रोज मर्रा का खर्चा है उसके बाद number four cost of air conditioner of the office आपने अपने office के लिए AC खरीदा तो यह कैसा खर्चा है very good capital expenditure क्योंकि capital expenditure का मतलब आपने एक fixed asset खरीदा आपने एक AC खरीदा नेक्स्ट है annual insurance charges of car आप अपनी गाड़ी के annual insurance करवाते हो यानि कि हर साल premium देते हो insurance company को ताकि आपका गाड़ी जो है insured रहे very good तो इसको बोलते हैं revenue expenditure क्योंकि यह हर साल का खर्चा है हर साल आपको अपना annual insurance पे करना है इसके बाद custom duty paid on import of machinery आपने बाहर से machine import करवाई और उसको import करवाने पर आपने tax दिया तो यह कौन सा खर्चा है very good capital expenditure क्योंकि machine को आप import करने के लिए खर्चा tax का पे कर रहे हो तो perfect answers आपने दिये बहुत बढ़िया चलो इसी तरह एक और छोटी सी drill दुबारा कर लेते हैं कुछ items फिट से आया है तो आपको बताना है कि वही capital या revenue item इन में से कौन सा है तो item है जी wages paid for installing a new machinery आपने एक नई machinery खरीदी और उसको install करने के लिए wages pay करे very good same logic है तो ये हो गया capital expenditure बहुत सही उसके बादे amount paid for electricity bill आपने बिजली का bill पे करा तो बिजली का bill पे करना किस तरह का खर्चा हो गया किस तरह का nature का हो गया very good revenue nature का क्योंकि ये rose marra का खर्चा है amount paid for painting the machinery आपने अपनी machinery को paint करवा दिया पुताई करवा दि तो ये किस तरह का खर्चा है very good revenue expenditure क्योंकि इससे कोई capacity तो बढ़ने रिया आपने normal painting करवा दि rent received आपको rent मिला तो ये किस तरह का आपका nature का receipt है rent received very good revenue received क्योंकि ये हमारे लिए एक normal business income हो गई इसके बाद interest received आपको ब्याज मिला यानि कि interest आपको receive हुआ तो ये किस nature का है very good revenue received यानि कि revenue nature का है और commission paid आपने commission दिया आपने किसी को पैसे दिये commission के तो ये किस nature का है very good revenue expenditure यानि कि revenue nature का है perfect तो बिल्कुल सही answers दिये तो इसका मतलब अब आप capital और revenue के differences को समझना सीख चुके हो perfect हो गई बात अब आते हैं जी सबसे मुद्दे की बात पर कि revenue nature के जितने भी items होते हैं उनको हम trading या profit and loss account में transfer करते हैं लेकिन जो capital nature के items होते हैं उनको हम balance sheet में transfer करते हैं जैसे आप देखते ही हो कि भई आपने कोई asset खरीदा तो balance sheet में जाएगा लेकिन अगर आप कोई छोटा मोटा खर्चा करते हो revenue खर्चा करते हो तो trading या P&L account में वो जाएगा तो इस बात का बस आपको mainly ध्यान रखना है तो सभी capital items balance sheet में और सभी revenue items trading P&L में उसके बाद जी trial balance आपको पते हैं कि trial balance के अंदर हमें सारे debit credit balances दे रखे होते हैं अब important चीज़ आपके लिए है कि trial balance के अंदर जो भी item दिया होता है वो हमेशा एक ही जगा post होता है और debit का item debit में post होता है credit का item credit में post होता है तो एक बार इस slide को थोड़ा ध्यान से देखना छोटा सा एक demo ले रहे है debit का मतलब आप समझ लो सफेद रंग का घर credit का मतलब आप समझ लो पी ले रंग का घर तो बहुत सारे items होंगे कुछ debit में कुछ credit में तो debit के जितने भी items होंगे वो कही ना कहीं यानि सफेद रंग के जितने भी items होंगे वो कही ना कहीं सफेद रंग के घर में जाएंगे यानि कि या तो वो trading और PNL account के debit में जाएंगे या वो balance sheet के asset side पे जाएंगे क्योंकि वो भी debit ही होती है न तो debit का सारा item कहां post होगा debit में इसी प्रकार पीले रंग वाले item यानि credit वाले सारे के सारे items वो कहां post होगे credit में यानि वो पीले घर में जाएंगे पीला घर कौन सा या तो trading और P&L account का credit side या फिर liability side तो simple सी आपको वो उपर वाली अंग्रेजी याद रखनी है कि trial balance का हर item एक ही जगा post होगा debit का debit में credit का credit में debit मतलब पीला वाला घर सफेद वाला घर और credit मतलब पीला वाला घर तो सफेद जाएगा सफेद में पीला जाएगा पीले में simple तो देखो यही बात आपको बता रहा है और अगले चप्टर की base नीचे लिखी हुई है trial balance के बाहर जितनी भी adjustment entry आ होती है वो दो जगा post की जाती है वो आपको अगले चप्टर में वैसे सिखाएंगे तो इसलिए उस पे चर्चा नहीं करेंगे सर्फ कितने प्रकार के अकाउंट्स होते हैं तो आप जानते हो जी तीन प्रकार के अकाउंट्स होते हैं nominal, real और personal तो आप उसको ऐसे भी सोच सकते हो कि जो nominal nature के अकाउंट्स होते हैं वो trading और P&L अकाउंट के अंदर lie कर रहे होते हैं और real और personal accounts जो होते हैं, वो आम तोर पे balance sheet के अंदर लाई कर रहे होते हैं, तो ये भी एक नजरिया है जो आपको पता होना चाहिएंगे, अब sir, सवाल आता है कि trading और profit and loss account का nature क्या है, तो trading और profit and loss account का nature होता है, nominal nature, nominal nature का rule याद करो जो आपने शुरू में पढ़ा था, कि debit all expenses और credit all incomes and gains, तो उसी नियम के हिसाब से हम अपना trading और P&L account बनाते हैं, debit में नुकसान लिखते हैं, खर्चे लिखते हैं, और credit में फायदा लिखते हैं या incomes लिखते हैं, तो ये भी हमको बात पता होने चाहें, इसके बाद अगर हम clear या modern classification के हिसाब से types की बात करें, तो asset हो गया या expense हो गया, liability हो गया, capital हो गया, income revenue हो गया, तो simple सी बात है, asset और expenses, debit balances होते हैं, capital, liability और incomes हमारे credit balances होते हैं, तो जो भी हमारे debit हैं वो debit में और credit हैं तो credit हैं, वहाँ पर जाएंगे, अब इसके बाद जो हमारा main topic है, वो काफी जादा important है, वो हमारे practical aspect से relate करता है, क्योंकि direct expenses करके एक चीज आएगी और indirect expenses करके कुछ चीज आएगी, उसके बारे में हमें पता होना चाहें, तो पहले basic meaning आपके साथ discuss कर लेते हैं, direct expense का मतलब यह होते हैं कि आपने कुछ goods खरीदे, और उन goods से related आपको ऐसा खर्चा कर रहे हो, जो directly उन्हीं goods से संबन देते हैं, है ना, तो उनको हम direct expense बोल देते हैं, indirect expense कुछ ऐसे होते हैं, जो आप product से directly relate नहीं कर सकते हैं, अभी उधारन भी मैं इसके दूँगा, कुछ examples हैं direct expenses के जैसे wages, या carriage inward, carriage inward का मतलब होते हैं सामान जो है, जो factory के अंदर आता है, तो हम कुछ पैसे देते हैं, तो मतलब जब हम कुछ भी manufacturing कर रहे होते हैं, या कुछ भी हमारे factory के खर्चे होते हैं, उन manufacturing या factory वाले खर्चों को direct expense के नाम से पुकारा जाता है, तो आप थोड़ा सा अपने mind में image लेके चलना में आगे दिखाऊंगा भी, कि अगर कोई factory में खर्चा हो रहा है, अगर कोई manufacturing का खर्चा हो रहा है, तो वो सब direct होते हैं, लेकिन आप जब factory से बाहर आगया, आपका product अब showroom जाने वाला है, यानि अब आप office में बैठे हो, तो office के खर्चे जो होते हैं, administration खर्चा या office का खर्चा, तो इस तरह के खर्चे जब आप office में आ जाते हो, तो उनको हम indirect expense बोलते हैं, जैसे आपने salary पे करी, office administration expenses पे करा, समान बहार जा रहा है, carriage outward पे करा, यह सब है न, यह basic difference हमको पता होना चाहिए, अब इसी से हमारी आगे की कहानी देखो कैसे चलती है, जब हम final accounts में trading account की बात करते हैं, तो trading account की अंदर सभी प्रकार के direct expenses को लिखा जाता है, तो इसी लिए देखों, यहाँ पर चितर में factory बनाई है, ताकि आपके mind में picture बने, कि direct expense का मदलब factory वाले खर्चे, आप simple यह सोचो, कि यह खर्चा factory का है, तो इसका मदलब direct expense, और सारे के सारे direct expenses को हम trading account के अंदर लिखते हैं, तो यह बात important हो गई, इसी तरह अब trading account का अगर आपके साथ format discuss करूं, तो सबसे पहला final account trading account है, उसका format कैसा होता है, आपको याद होना चीए जिन बच्चों ने पढ़ लिया, debit side में और credit side में क्या-क्या items आते हैं, debit side में opening stock आ गया, purchase आ गया और direct expenses आ गये देखो, और credit side में sales आ गया और closing stock आ गये, तो 5 items कुल मिलाकर इसमें आते हैं, फिर आप उसके बाद total कर देते हो, credit का total जादा होता है, तो balance debit में बच्चता है, जिसको gross profit कहते हैं, और अगर debit का total जादा हो, तो balance credit में बच्चता है, जिसको gross loss कहते हैं, हाला कि वो कम होता है, अब COGS करके एक छोटा सा concept होता है, यानि cost of goods sold, तो cost of goods sold को निकालने के लिए, आप एक formula का इस्तमाल कर सकते हो, वो formula क्या है, मैं आपको इस छोटे से demo से बता देता हूँ, तो हमने यहाँ पर demo में एक trading account ले रखा है, ऐसी मन घडन सा, तो उस trading account में अगर आप देखो, opening stock, purchase और direct expenses, इन तीनों को जोड़ दो, debit वालों को, और उसमें से closing stock को हटा दो, यानि minus कर दो, तो आपको COGS का formula मिल जाता है, तो COGS का formula क्या बन गया, देखो, उन तीनों को जोड़ कर closing stock को minus कर दो, या दूसरा formula क्या है, उदर देखो sales लिखी हुई है, credit side में, और इधर gross profit लिखा हुआ है debit side में, तो अगर आप sales में से gross profit को minus करते हो, तो भी आपको COGS का formula पता लग जाता है, तो आपको exam के लिए mainly इसको याद रखना है, तो पहला formula आपका बन गया, opening stock plus purchase plus direct expense minus closing stock, और दूसरा formula आपका बन गया, sales minus gross profit, तो दोनों में से किसी भी formula से आप COGS निकाल सकते हो, answer आपका same आ जाएगा, तो ये छोटा सा one number question हम से पूछ सकता है, अब आते हैं PNL account पर, यानि profit and loss account पर, तो इसका format बहुती सिंपल है, इसमें सारे indirect expense, office expense, सारी चीज़ें जो हैं, वो हमें लिखनी होती है, तो इसलिए हाँ पर चितर में थोड़ा office का look दिया है, तो factory वाला खर्चा होगा, तो ध्यान रखना है, वो direct expense होता है, वो trading account में जाता है, लेकिन अगर ऐसा office वाला कोई खर्चा होगा, तो वो indirect expense होता है, तो वो PNL account में लिखा जाता है, बाकि इसमें format बड़ा सिंपल है, debit में expenses, credit में incomes, अब उसके बाद देखो, यहाँ पर दो important points आपके साथ discuss करने बहुत जरूरी है, जब हम समान खरीदते हैं, तो समान अंदर आता है, उसको बोलते हैं carriage inward या carriage on purchase, तो समान आप कहां खरीदते हो, factory में, उपर, लेकिन जब आप समान को बेचने के लिए बाहर जाते हो, तो समान बाहर जाता है, उसको बोलते हैं carriage outward, यानि carriage on sales, तो बेचते कहां से हो अपने showroom से, है ना, तो carriage inward जो है, वो factory के अंदर होता है, इसी लिए वो direct expense है, और इसी लिए वो trading account में आता है, अलग चीज होती है, carriage inward trading account में आएगा, carriage outward PNL account में आएगा, ठीक है sir, ओके, उसके बाद जी, remember, चार terms हैं जिसमें बच्चे confused होते हैं, तो आप इनके अपने हाथों पर tattoo बेटू करवा लेना, ताकि कभी भूलो नहीं, एक होता है return inward, एक होता है return outward, एक होता है carriage inward, एक होता है carriage outward, इसमें confusion कई बर बच्चों को हो जाती है, लेकिन आप खुशार हो, आपको नहीं होगी, one by one सबके meaning बता जाते हैं, return inward का मतलब होता है sales return, simple, return outward का मतलब होता है purchase return, simple, carriage inward का मतलब होता है, सामान अंदर आ रहा है, यानि carriage on purchase, carriage outward का मतलब होता है, सामान बाहर जा रहा है, यानि carriage on sales, ये तो हो गए मतलब, इनके treatment simple हैं, बहुत ही simple है, sales return को sales में से minus करते हैं, purchase return को purchase में से minus करते हैं, carriage on purchase को trading account में लिखते हैं, क्योंकि वो direct है, और carriage on sales को, P&L account में लिखते हैं, क्योंकि वो indirect है, तो ये जो पन्ना यहां पर आपको दिखाई दे रहा है, ये आपके लिए important हो गया, अब जो point है, वो और जादा important point है, उसमें wages और salaries को लेकर, कई बार exam में जो confusion होता है, उसमें हम चर्चा करते हैं, आपको सिर्फ पहला term पढ़ना है, पहला अक्षर पढ़ना है, अगर वो आपको wages नजर आ रहा है, तो समझ जाओ factory, तो दिमाग में factory बना लो, और अगर वो salary नजर आ रहा है, पहला अक्षर, बस पहला पढ़ना है, दूसरा नहीं, पहला पढ़ना है, पहला अकशर आपने पढ़ा salary तो दिमाग में office बना लो तो क्या सोचा पहला अकशर wages तो दिमाग में बन गई factory पहला अकशर salary तो दिमाग में बन गया office अब क्या सिखाया था factory का मतलब direct है तो कहा जाएगा trading account में और office का मतलब क्या है indirect है तो कहां जाएगा P&L account में, simple, सबसे simple confusion को दूर करने का तरीका, तो पहला wages होगा, तो factory बना लो दिमाग में, salary होगा, तो office बना लो दिमाग में, ठीक है, simple होगी कहां में, उसके बाद जी net purchase क्या होता है, कई बच्चों को इसमें भी doubt होता है, तो net purchase का मतलब होता है, gross या total purchase मे से sales return को minus कर दिया, तो यह simple से formula है, अब एक special formula है, adjusted purchase का, कि adjusted purchase क्या होती है, इसको अच्छे से learn करके जाना, exam में one number का question पूछ सकता है, तो adjusted purchase होती है, opening stock plus purchases minus closing stock, तो यह एक छोटे से formula है, जो मैं मानता हूँ, आपको आते होंगे, अब आता है जी इसके बाद अगला topic हमारा operating profit, operating profit भी एक terminology है, जिसका एक छोटा सा formula आपको पता होना चाहिए, हलाकि इसका कुछ basic concept भी मैं cover कर दूँगा, operating profit का मतलब है कि आपके normal operating गती विधियों से आप क्या मुनाफ़ा कमा रहे हों, इसमें कोई non operating गती विधी नहीं आती, तो अपने mind में clear करके चलना, कि मानलो अगर जीत ली, या मैंने कोई lottery की ticket खरीदने का खर्चा करा, ये मेरे ले कोई मेरा main business operation नहीं है, तो मैं ऐसी गती विधियों को non operating activity कहता हूं, लेकिन operating activity मेरे ले क्या है, कि मैंने बच्चों को tuition पढ़ाया, मैंने बच्चों के लिए tuition classes arrange करी, मुझे tuition की fees receive हुई, ये सब मेरा main business income जो है, ये मेरे लिए operating activity है, इसी तरह मालो कोई furniture dealer है, उसके showroom में उसने furniture बेचा, उसने लकडियां खरी दी, उसने table chairs बना-बना के बेचा, वो उसका main काम है, operating activity है, लेकिन अगर मालो furniture dealer ने किसी दिन गया और उसने कुछ और machine बेच दी अपनी ऐसी इत्तफाक से, या उसने कोई lottery की ticket खरीद ली और उसको lottery लग गई income हो गया, या कहीं से उसको मकान बेच के पैसे मिल गए, ये उसका main काम नहीं है, तो इन सब गतिविदियों को non operating कहते हैं, तो operating profit का मतलब है, आपने operating गतिविदी से क्या कमाया, ये simple सा concept, दिमाग में रखना है, अब इसका formula, सर एक formula है, gross profit minus operating expenses, ठीक है सर, सर अगर ये याद ना रहे तो, आप दूसरा भी याद रख सकते हो, gross profit का अपना formula होता है, sales minus cogs, तो उसको replace कर देगा, gross profit को minus operating expenses, तो एक formula ये इस form में भी बन सकता है, लेकिन exam के लिए याद रखना है, अब cogs और operating expenses को अगर मैं combine कर देता हूं, तो इ एक formula ये भी बन गया, sales minus operating cost, तो सर आपको तीनो formula अच्छे से याद करने है, one number में वो आपसे एक तीनो में से कोई भी पूछ सकता है, वो figures देगा और आपको कहेगा calculate कर दो, ठीक है ना, तो ये direct formula आपको याद रखने है, अब operating profit को यहाँ पर दिखा देता हूं, एक छोटा side में लिखते हैं, और उसके बाद हमारा एक gross profit आ जाता है, लेकिन अगर आप COGS का formula याद करो जो भी सिखाया था, कि opening stock plus purchases plus direct expenses minus closing stock, तो आपके बाद COGS आ जाएगा, उसके बाद COGS में अगर आप ये operating expenses को जोड़ दोगे, तो आपको operating cost मिल जाएगी, जो इसका formula होता है, तो operating profit को निकालने के लिए, आपको simple gross profit में से इने minus करना है, तो आपका operating profit आ जाएगा, ठीक है, तो operating profit का बस आप formula याद रखना, और आपको अपने आप सब कुछ given होगा, ठीक है sir, उसके बाद sir, balance sheet, तो balance sheet के बारे में मुझे नहीं लगता किसी को कुछ जादा बताने की जरूर liabilities का मतलब हो गया, हमारी देंदारी एक तरह से, हमारा burden, हमारे सर पे बोज, और assets का मतलब हो गया, हम जिन चीजों को own करते हैं, हमारे resources, simple, तो liabilities और assets, तो इसी से बन जाती है balance sheet, बाकी balance sheet का format आप सब बच्चों को पता ही होगा, left side पे liabilities लिखते हैं, right side पे assets लिखते हैं, तरह तरह के assets होते हैं, तरह तरह की liabilities होती हैं, तो ये सब चीज़ें आपके लिए basic हैं, अगर आप देखना जाते हो, तो देख सकते हो, current assets होते हैं, fixed assets होते हैं, tangible, intangible, इसी तरह liability में current liability होती है, non-current liability होती है, capital होता है, तो ये कुल मिलाकर आपकी बन जाती है balance sheet, लेकिन ज कि सबसे पहले trading account, फिर P&L account और फिर balance sheet बनती है, तो यह flow होता है, तो ऐसा नहीं कि balance sheet पहले बन गई है, balance sheet उपर बन गई, trading account बनेगा, profit and loss account बनेगा, और फिर balance sheet बनेगी, तो trading account जब आप बनाना शुरू करते हो, तो देखो सबसे पहले आपको gross profit का पता चलता है, वो gross profit आपक capital में जोड देते हैं, तो balance sheet के अंदर जो भी capital है, उसमें net profit जुणने के बाद, और बची कुछी liabilities और assets लिखने के बाद, balance sheet टैली कर जाती है, simple, अब balance sheet में सबसे important चीज़ होती है, grouping and marshalling, तो इसको exam के लिए आप important समझना theory के लिए, grouping किसे कहते हैं, भई आप school की picnic में जात items की grouping कर दी जाती है, sir, एक बार दिखाओ हमें grouping, दिखाता हूँ, तो आप ये balance sheet देखो जरा, अब इस balance sheet में मैंने groups बना दिये, asset side में देखो, एक group का नाम है current assets, तो इसमें सहाब सारी current assets इखटे होंगे, debtors, bills receivable, मल्दब इन सब का nature एक जैसा है, तो इनको मैंने current assets में दा grouping होगे, grouping का मतलब एक main heading है और उसके अंदर बहुत सारे छोटे-छोटे items है, so that is known as grouping, ठीक है sir, sir, marshaling क्या होती है, तो marshaling भाई साब बहुती कमाल की चीज़ होती है, marshaling का मतलब होता है, कि हम balance sheet के assets के items को mainly, किसी particular order में set करते हैं, ऐसा नहीं कि जहाँ पर जो मनकरा लिख दिय कुछ भी लिख दिया, एक particular order में set करते हैं, अब वो order या तो liquidity के हिसाब से हो सकता है, या permanence के हिसाब से हो सकता है, liquidity का मतलब होता है कि कौन सी चीज़ कितनी जल्दी cash में convert हो जाएगी, उसे liquid बोलते हैं, ठीक है, मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, आपके bank में पैसे है दूसरा, आपकी factory में machine है, बताओ दोनों में से जादा liquid क्या है, हाँ, very good, तो इसका मतलब सब बच्चे मेरे साथ हैं, ठीक है, सब सहीं, बिलकुल से, तो इसका मतलब सब बच्चे मेरे साथ हैं, समझ रहे हैं, तो bank में जो पैसे हैं, तो बस इसको liquidity बोलते हैं, और permanence का मत मतलब जो जल्दी से cash में convert हो जाए, और permanence मतलब उसका उल्टा, तो हमारे पास दो तरीके होते हैं, balance sheet को दिखाने के, या तो हम liquidity के order में दिखा सकते हैं, तो उसमें सबसे उपर सबसे जादा liquid वाला asset दिखाएंगे, और सबसे नीचे permanent वाला, और या फिर in order of permanence दिखा सकत हैं, उसमें सबसे उपर सबसे permanent वाला और सबसे नीचे liquid वाला, demo देख लेते हैं, ऐसे orally समझ नहीं आएगा, तो अगर आप इस वाली balance sheet को देखो, तो asset side में सबसे उपर जो assets लिखे हुए हैं, वो सबसे जादा liquid हैं, cash, bank, debtor, BR, और जितना आप नीचे आते रहोगे, उतन सबसे कम liquid, या कहलो permanent asset लिखे हैं, last में लिखा हुए software, software को बाजार में बेचने निकलो, कोई खरीदेगा ही नि, दिक्कत हो जाएगी, तो इस तरह के order को कहते हैं, liquidity का order, और इसी को अगर आप उल्टा कर दोगे, नीचे से उपर की तरफ भढ़ोगे, यानि सबसे उपर और सबसे नीचे लिखा हुए cash, तो उसको बोल देंगे permanence का order, इसी को उल्टा कर देना, तो वो आपका permanence का order बन जाएगा, अब इसके बाद दो सबसे important point, इनको रठ लेना, मुझे नहीं पता क्या करना है, जो मर्जी करो, अगर exam में आपको दे रखा है life insurance premium paid, या अगर exam म insurance premium भी business का थोड़ी न, life insurance करवाते हैं, वो भी proprietor का अपना होता है, तो इन दोनों चीजों को हमेशा, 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 आपको drawings की तरह consider करना पड़ेगा, यानि कि आप इने capital में से deduct कर दोगे, इस बात का ध्यान रखना है, one number में पूछ भी सकता है, तो income tax और life insurance premium, तो capital में से क्या करना है, इनको minus करना है, simple, इसके बाद, sales में से net profit को निकालने का तरीका जो है, उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं, तो भही देखो, sales है मान लो 100 रुपे की, उसके बाद COGS है मान लो 40 रुपे का, तो बताओ, sales में से COGS minus करेंगे, तो क्या answer का बताओ, ठीक है, very good, 60 उसको बोलेंगे gross profit, ठीक है, तो sales में से COGS इसको minus कर दिया, तो क्या बचा? Gross profit, फिर उसके बाद, sir, gross profit में से operating expenses को minus कर दिया, तो क्या बचेगा? सोचो अब ही सिखाया था, gross profit में से operating expense को minus कर दिया, तो बचेगा kya? operating profit, ठीक है, और operating profit के अंदर, non operating expenses हैं उन्हें हटा दूँगा तो फिर जो मेरा final answer आएगा उसे बोलेंगे net profit तो net profit जो होता है वो सबसे end में निकलता है सबसे आखरी में निकलता है है ना और फिर से revision के लिए बतायता हूँ operating expenses और COGS दोनों को अगर हम जोड़ दें इनको सर operating expenses और COGS को अगर हम जोड़ दें तो उसको क्या बोलते थे उसको बोलते थे operating cost ठीक है न तो इसलिए formula याद रखना आपके लिए important है तो COGS और operating expenses को जोड़ दोगे तो आपको मिल जाएगा operating cost तो यह कुछ terms हैं जो आपको याद रख लेने तो यह था बच्चो पूरा complete discussion हमारे financial statement without adjustment का जिसमें मैंने कोशिश करी थी कि सारे confusion वाले और सारे important और conceptual points को cover कर सको हमारी सबसे पहली adjustment जो है वो उसका नाम है closing stock ठीक है closing stock का मतलब क्या होता है कि जो समान हम बेच नहीं पाए और जो समान हमारे गोदाम में बचा रहे गया इसको हम closing stock बोलते है तो closing stock का valuation का एक rule होता है पहले तो हमें वो ध्यान रखना पड़ता है वो rule यह होता है कि closing stock का जो भी cost होता है या closing stock की जो भी market price होती है हमें दोनों में से जो lower value होती है वो लेनी पड़ती है तो कभी कभी question के अंदर हमें दो values दे देगा एक cost price दे देगा या एक market price दे देगा market price को net realizable value भी बोलते है तो हमको दोनों में से जो छुटी value होती है उसको लेना पड़ता है तो सबसे पहला point तो इस बात का ध्यान रखना है अब आते हैं इसके treatment पर की closing stock का treatment हमको कैसे करना है तो अगर हमें closing stock adjustment में दे रखा है adjustment का मतलब होता है trial balance के बाहर दे रखा है तो उस case में हमको अलग तरह से treatment करना पड़ेगा और अगर हमको closing stock trial balance के अंदर दे रखा है तो उस case में फिर हमको अलग तरह से treatment करना पड़ेगा तो हमको दोनों cases आने चाहिए तो अगर हमें closing stock trial balance के बाहर यानि adjustment में दे रखा है तो आप इसको trading account में credit side पर लिखा होगे और दूसरा इसको आप balance sheet के asset side पर लिखा होगे तो दो जंगा ये record हो जाएगा लेकिन अगर closing stock trial balance के अंदर अपियर होगा तो फिर आपको trading account में नहीं लिखना फिर आपको उसको सिर्फ और सिर्फ balance sheet के asset side पर ही लिखना पड़ेगा तो इस तरह से हम closing stock adjustment को deal कर लेंगे तो चाहें वो trial balance के बाहर दे रखी हो तो दो जंगा लिखना है और अगर वो trial balance के अंदर दे रखी हो तो खाली एक ही जंगा asset side पर लिखना है ठीक है न अब एक छोटा सा concept discuss करता हूँ ताकि आगे की adjustments की आपकी भूमिका और strong हो जाए accrual concept क्या होते है जो हमने पहले वेट चप्टर में भी पढ़ रखा था accrual concept का मतलब यह होता है कि अगर हम अपने एक accounting year की बात कर रहे है तो हमें यह देखना है कि उस accounting year का खर्चा क्या है या उस accounting year की income क्या है irrespective कि हमने पैसे दिये हैं पैसे हमें मिले है तो हमको पैसा cash में नहीं देखना हमको यह देखना है कि क्या वो हमारी income है या क्या वो हमारा expense है उसको हम accrual concept बोलते हैं तो अब देखो जैसे माल लो हमने कोई expense pay करा पूरे साल 10 महिने तक pay करा और 2 महिने का pay नहीं करा तो हम उस 2 महिने को बोल देते हैं outstanding expense इसी प्रकार कई बार हम expense pay कर देते हैं 14 महिने का, 15 महिने का मतलब कि हमने इस साल के 12 महिने का तो pay करा ही करा और अगले साल के भी 2-3 महिने का extra pay कर दिया तो हम उस extra को बोल देते हैं prepaid expenses इसी प्रकार अगर income की बात करूँ, कुछ income मालो हमें receive हुई, 10 महीने की income receive हो गई, और 2 महीने की income receive नहीं हुई, तो हम उस 2 महीने की income को बोल देते हैं, outstanding income, इसी तरह हो सकता है हमें income receive हो गई 15 महीने की, 16 महीने की, यानि की 12 महीने की तो हुई हुई इस साल की, और अगले साल क भी दो-तीन महीने की हमें advance में receive हो गई तो हम उसको बोल सकते हैं pre-received income या income received in advance तो हमारा क्योंकि accrual concept होता है वो focus करता है कि हमारे current year की income या current year का expense क्या है है ना तो हमारी adjustment उसी के हिसाब से चलती है तो हमको सिर्फ ये लेना है कि हमारे current year का expense या current year की income के जो आगे के साल के expense या आगे के साल की income है उससे मुझे मतलब नहीं है है ना तो अगली जो चार adjustments होती है basically वो इनी से इसी concept से link कर रही होती है अब जैसे outstanding expense है तो outstanding expense का मतलब है कि आपने 10 महीने का expense for example pay कर दिया और 2 महीने का आपने लेकिन pay नहीं करा तो वो belong तो इसी साल से कर रहा है है तो वो expense इसी साल का तो इसी लिए हम उसको अपना खरचा मानते है हम कहते हैं yes यह हमारा इस साल का खरचा है तो इस adjustment को कैसे deal करना है हमको हमारा जो भी expense दे रखा होगा हम उस expense में उसको जोड देंगे outstanding expense को और इसको balance sheet के अंदर हम liability side में show कर देंगे because it is outstanding expense तो यह हमारे लिए एक liability होती है current liability होती है ठीक है ना अच्छा इसको हम expense due के नाम से भी जानते हैं अब अगर मान लो outstanding expense हमें trial balance के अंदर दे रखे हैं यानि कि already वो adjusted है तो उस case में सिर्फ हमको balance sheet में ही उसको लिखना पड़ेगा यानि वो फिर एक ही जगा लिखे जाएंगे फिर उसको हम अपने expense के अंदर respective expense के अंदर add नहीं करेंगे तो उस case में वो सिर्फ खाली balance sheet में ही transfer किया जाएगा अगर वो हमें trial balance के अंदर दे रखा है अब जो दूसरी main adjustment है prepaid expense की इसका मतलब क्या है कि आपने इस साल कोई expense pay करा और आपने उसमें 2-3 महीने अगले साल के भी pay कर दी तो यानि आपने आज कोई expense pay कर दी अब 12 से जाधा यानि 14-15 या 16 महीनों के लिए तो क्या जो आपने extra अगले साल के लिए expense pay करा क्या वो हमारे इस साल से belong करता है अगर हम ये question पूछें तो तो उसका answer आएगा नहीं क्योंकि अगर हम कोई पैसे अगले साल के लिए pay कर रहे हैं तो वो हमारे इस साल के पैसे में count नहीं होना चाहिए वो हमारे इस साल का expense नहीं होना चाहिए है ना तो इसी लिए हम इस adjustment को कैसे deal करते हैं हम इस adjustment को prepaid expense वाली को respective expense में से deduct कर देते हैं मतला हम कहते हैं ये इस साल का expense नहीं है तो उसको minus कर देते हैं और prepaid expense मतला आपने पैसे पहले दे दिये, तो इसको हम balance sheet के अंदर अपने asset side में अलग से शू करते हैं, तो ये तो हो गई adjustment, अब अगर prepaid expense हमको trial balance के अंदर ही दे रखा है है ना, तो that means फिर वो हमारी adjustment की तरह deal नहीं होगा फिर उसको हम एक ही जंगा transfer करेंगे यानि फिर वो सिर्फ balance sheet में asset side पर ही हमको लिखना पड़ेगा तो वो फिर एक ही जंगा जाएगा तो ये हो गया हमारा prepaid expense फिर आता है इसी तरह accrued income accrued income का मतलब की हमें income मिली, मालो 10 महीने की मिल गई ठीक है, लेकिन 2 महीने की income मालो हमें अभी तक नहीं मिली तो फिर से question ये आता है कि 10 महीने की income तो मुझे मिल गई 2 महीने की मिली नहीं पर क्या वो इस साल से belong करती है क्या वो हमारे इस साल की income से belong करती है, तो answer है yes करती है, तो इसी लिए जब हम accrued income adjustment को deal करते हैं तो हम क्या करते हैं, हम respective income के अंदर इस accrued income को जोड लेते हैं, क्योंकि ये income हमारे इस साल से ही belong करती है और क्योंकि ये हमें मिलनी चाहिए पर अभी तक मिली नहीं, तो इसको हम अपने balance sheet के अंदर एक asset की तरह show करते हैं, क्योंकि ये हमारा एक asset भी है, तो ये हो गई adjustment, सेम कहानी अगर इसको हमें उसने trial balance के अंदर दे रखा होगा, यानि कि वो एक adjustment नहीं है, वो already trial balance के अंदर है, तो फिर वो एक ही जगा हम post करेंगे कहां पर, सिर्फ balance sheet में asset side पर तो ये बात याद रखने हैं तो ये हो गया आपका accrued income इसी तरह अगली है income received in advance मतला हमको पैसे advance में मिल गए तो for example हमें इस साल income मिली और हमें 14 महिने की या 15 महिने की income 81 साल मिल गई तो question ये आता है कि जो 2-3 महिने अगले साल की income हमें मिली है, क्या वो इस साल से belong करती है, तो इसका answer है no, क्योंकि अगले साल की 2-3 महिनों की income हमारे इस साल की income से belong नहीं करती, तो इसी लिए जब हम इस adjustment को deal करते हैं, यानि income received in advance को deal करते हैं, तो हम अपने respective income में से इस income received in advance को deduct कर देते हैं, यानि की minus कर देते हैं, और क्योंकि यह हमें advance में मिली, तो इसी लिए इसको हम balance sheet के अंदर एक liability की तरह present करते हैं, क्योंकि यह हमारे लिए क्या है liability, current liability फिर वोई चीज, इसको pre-received income भी कह देते हैं, इसको unearned income भी कह देते हैं, इसको unaccrued income भी कह देते हैं, और अगर यह हमें trial balance के अंदर दे रखी है, यानि यह adjustment की तरह नहीं दे रखी, तो फिर यह एक ही जंगा post होगी, हमारे balance sheet के अंदर सिर्फ liability side में, that's it, तो यहां तक जो है basically हमारी top five adjustments cover हो जाती हैं, closing stock को लेकर, expenses को लेकर दो, और incomes को लेकर दो, अब इसके बाद है ugly adjustment depreciation की, तो depreciation का मतलब तो हमको पताई है की हमारे asset की value में कुछ गिरावट हो जाती है, तो यह adjustment को हम कैसे deal करते हैं, बहुत ही simple है, यह हमारा expense होता है, तो इसलिए इसको हम P&L account के debit side पे show करते हैं, और हमारे asset की value में गिरावट हो गई, तो इसलिए हम इसको respective asset में से minus करके show कर देते हैं, तो दो जंगा यह हमारा adjustment solve हो जाता है, अब अगर यह भी हमें trial balance के अंदर ही दे रखा है, यानि कि फिर यह adjustment की तरह नहीं दे रखा, तो फिर यह हम सिर्फ एक ही जंगा deal करते हैं, यानि कि तब हम इसको सिर्फ P&L account के debit side पर लिख देंगे, तो एक ही जंगा तब यह P&L account में ही लिखा जाएगा, अगर यह trial balance के अंदर दे रखा है, तो अब एक बड़ा ही इसमें interesting one number का question है वाइवा में पूछ सकता है, आपको वैसे पूछ सकता है कि depreciation जो होता है वो किस तरह का expenditure होता है तो इसमें आपको keyword जो याद रखना है वो है non cash operating expenditure, मतलब कि इसमें आपकी जेब से कोई पैसे नहीं निकलते, ऐसा नहीं कि मैंने किसी को 100 रुपे निकालके दिये ये मेरा cash का खर्चा नहीं है तो इसलिए इसको बोलते है non cash, non cash का मतलब आपकी जेब से पैसे नहीं निकल रहे सिर्फ आपकी asset की value में गिरावट आ रही है, तो इसलिए इसको नाम दिया जाता है non cash मतलब नकद नहीं है इसमें लेकिन ये सिर्फ एक non cash operating expenditure है, operating का मतलब business के लिए जरूरी खर्चा है business होगा, तो asset use होगा asset use होगा, तो depreciation होगा तो इसलिए इसके नाम को याद रखना one number में keyword है non cash operating expenditure अगर question पूछ लेता है तो इसके लावा फिर एक और बड़ी important adjustment है bad debts को लेकर या provision for bad debts को लेकर तो इसके बारे में भी कुछ complications समझ लेते हैं कि क्या होती है तो अगर हम bad debts की बात करें तो इस adjustment को deal करने के लिए हम क्या करते हैं, अपने profit and loss account में bad debt को debit करते हैं, क्योंकि ये हमारे लेक नुकसान है फिर bad debt अगर हमें trial balance में दे रखा है तो उसकी value को हम यहाँ पर लिख लेते हैं, अब इसके अलावा कुछ bad debts हमें adjustment में दे रखे होते हैं, जिसको बोलते हैं further bad debts या new bad debts, उन्हें हम उसी bad debts के अंदर जोल लेते हैं ये हमें adjustment में given होगा अब अगर हमें कोई provision भी दे रखा है for doubtful debts, तो हम new provision को calculate करके उसको भी इसी में जोल लेते हैं और ये भी हमें adjustment में दे रखा होगा और हो सकता है हमें कोई पहले से provision trial balance के अंदर दे रखा हो यानि कि old provision, तो उस trial balance वाले provision को हम deduct कर देते हैं, तो ये same एक formula आपको भी वैसे lecture में लिखवा रखा है, तो ये आपका PNL account के अंदर इस तरह से format बन जाता है, और इसके final answer को solve करके आप बाहर लिख देते हो अब बात आती है, इन चीजों को balance sheet में कैसे हम present करते हैं तो हम balance sheet में जो हमारे debtors की value होती है, उसमें से हम deduct करते हैं further bad debts यानि adjustment वाला point और हम deduct करते हैं new provision जो हमने adjustment वाला provision निकाल रखा है, और फिर final value debtors की बाहर लिख देते हैं अब इसमें important चीज ये है सबसे जादा जो बच्चे कई मर भूल जाते हैं कि जब हम new provision को calculate करते हैं, तो उसमें आपको ये ध्यान रखना है, कि आप अपने debtors की value में से पहले further bad debts को minus करोगे यानि कि adjustment वाले bad debts को minus करोगे, और फिर उसके बाद जो भी percent दे रखी होगी, उन्हें calculate करोगे, तो ये पूरा page जो है, ये आपके लिए बहुत important है तो इसमें bad debts और provision for bad debts का दोनों का treatment आना चाहिए, अब एक छोटा सा adjustment इसी से related जो है, वो है provision on discount on debtors, तो इसमें आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आपको ये adjustment में दे रखा है, तो इसको कैसे deal करना है profit and loss account में आप इसको debit side पर निकालके लिख दोगे, क्योंकि हमारे लिए ये एक तरह से खर्चा है हम अपने debtors को discount दे रहे हैं तो यानि कि हमारे लिए नुकसान हो रहा है और इसको debtors की value में से हम deduction के तौर पे show कर देते हैं तो इसमें बस एक चीज important की जा ध्यान रखनी है कि जब आप provision for discount की value को calculate करते हो तो बड़े ध्यान से देखना आपको debtors में से पहले further bad debts भी minus करने पड़ेंगे और उसमें से नया provision for doubtful debt भी minus करना पड़ेगा जो बचेगी value उसी का फिर आप provision for discount percentage calculate करोगे तो ये चीज इसमें छोटी सी important है इसकी calculation बागी treatment simple है P&L account में debit side पर और debtors की value में से minus कर देंगे अब एक छोटा सा adjustment है provision for discount on creditors तो हो सकता है आपको ये adjustment दे दे, chances बहुत कम हैं पर फिर भी अगर दे दे तो कैसे करना है इस case में आपको अपने creditors की value जो दे रखी होगी उसका जो भी percent provision बोलेगा वो calculate करना है और creditors पर जब हम provision create करते हैं यानि कि अब हमें creditor को कम पैसे देने पड़ेंगे तो ये हमारा फायदा हो गया तो इसलिए इसको हम अपने profit and loss account के credit side पर show करते हैं because it is our फायदा और इसको balance sheet में हम अपने creditors की value में से एक deduction के तौर पे show कर देते हैं तो in case अगर ये adjustment भी पूछ ले तो आपको solve करना आना चाहिए अब आते हैं next important adjustment पर goods given as charity भई आपने कुछ goods जो है अपना सामान charity के तौर पे दे दिया तो इस adjustment को कैसे deal करना है अब goods जब हम खरीते हैं तो हम उसको purchase दिखाते हैं तो जब भी हम कोई goods charity के तौर पे देते हैं तो उन goods को purchases की value में से deduct करके show कर देते हैं यानि वो goods हमने दे दिये charity में अब किसी को charity देना मतलब form के लिए business के लिए खर्चा हो गया तो इसलिए उस charity को हम अपने P&L account में debit side पर show करते हैं तो इस adjustment को जब हम कर रहे होते हैं तो जो भी goods हमने दिये charity में उनकी cost price को ही हमें लिखना होता है इस बात का ध्यान रखना है हो सकता है question के अंदर आपको confuse करने के लिए वो उनकी sale price देते तो आप sale price को ignore कर देना और आप goods जो charity में दिये उनके cost price को ही लेकर purchase में से minus कर देना और P&L account के debit side पर लिख देना तो ये हो गए goods given as charity इसी तरह question दे सकता है adjustments charity in cash या check आपने किसी को पैसे दे दिये charity में आपने किसी को check दे दिये charity में तो उस case में क्या होगा तो पहली जीज तो वही क्योंकि आपने charity दी है तो यानि आपने खर्चा करा है आपका नुकसान हो गया है तो आप इसको P&L account में debit side पर लिख होगे और क्योंकि आपने पैसे दिये हैं इस बार आपकी जेब से cash गया है तो आप अपनी balance sheet में जो भी cash या bank का balance दे रखा होगा उसमें से charity के पैसो को deduct करके show कर दोगे क्योंकि वो पैसे आपने दे दिये तो अगर charity आप cash में देते हो तो फिर आपको ये adjustment का भी जान रखना पड़ेगा इस बार हम अपने goods जो है तो अब हम वो goods दे रहे हैं तो purchase में से पहले इन goods को subtract करके show करेंगे और दूसरा हमने अगर free sample दिया या advertisement करी तो ये हमारे business के लिए खर्चा है expense है तो इसलिए हम इसको अपने P&L account में debit side पर भी show करेंगे concept वोई है हमें इन goods की cost price को ही लिखना पड़ेगा अगर question confuse करने के लिए sale price भी दे दे तब भी आप उसको ignore करते न आपको purchase में से minus करना है और P&L account के debit side पर लिखना है और वो cost price ही लेके चलना है तो ये हो गए goods given as free samples इसके बाद बहुत ही important एक adjustment है goods lost by fire या theft कई बार सामान खो गए चोरी हो गए तो उस case में क्या-क्या हमारी पहले journal entry होती है मैं वो बताता हूँ और फिर उसका आपको financial statement में treatment बताता हूँ तो इसको हमने 2-3 parts में break कर लिया जैसे सबसे पहले जब हमारे goods खोए तो हम entry करते हैं क्या फिर उसके बाद insurance company हमारा claim admit कर लेती है तो हम entry करते हैं क्या और फिर finally हमें insurance company से पैसे भी मिल जाते हैं तो हम entry करते हैं क्या तो देखते हैं सबसे पहले goods खोने के लिए हम entry करते हैं loss by fire account debit to purchase account तो माल लेते हैं 10,000 रुपे के goods हमारे खो गए तो पहली entry हो गई वो अब जैसे ही insurance company हमारा claim accept करती है माल लेते हैं 70% तो हम entry करते हैं insurance company debit 70% का मतलब होगे 7,000 और जितना claim उन्होंने accept नहीं करा यानि 3,000 रुपे उसके लिए हम करते हैं profit and loss account debit 3,000 to loss by fire 10,000 इसका मतलब insurance company ने 10,000 के बदले में 7,000 का loss accept कर लिया claim और 3,000 का loss हमारा accept नहीं करा तो ये हो गई claim accept करने की entry फिर उसके बाद जब actual में मुझे insurance company से 7,000 रुपे मिलेंगे तो entry होगी bank या cash account debit to insurance company account यानि कि मुझे insurance company से 7,000 रुपे मिल गए तो ये हो गया journal entry वाला concept अब अगर आप इन 3 जर्नल एंट्रियों को मिला दो ये सोचो ये 3 एंट्रिया में जोड कर एक बना दू तो इसमें loss by fire loss by fire कट जाएगा 10,000 debit credit इसमें insurance company insurance company कट जाएगा 7,000 debit credit तो आपकी बचे की क्या सिर्फ entry cash और bank account debit 7,000 PNL account debit 3,000 और purchase credit 10,000 तो हम जब financial statement में treatment करते हैं इसका तो फिर इसी को ध्यान में रखके करते हैं तो वो बात हमें पता होनी चाहिए तो जो insurance company हमें देती है claim उसका मतलब है loss covered जो insurance company हमारा claim accept नहीं करती तो उसको बोलते हैं loss not covered यानी 3,000 तो इस बात को ध्यान रखना है तो अब देखो कैसे हमको financial statement में deal करना होता है तो for example 10,000 के हमारे goods जल गए थे तो जितना insurance company ने claim accept करा यानी 7,000 इसका मतलब loss covered और जितना उन्होंने claim accept नहीं करा यानी 3,000 इसका मतलब loss not covered तो हमारे statement के अंदर ये तीनो values present होती है कैसे कैसे अब 10,000 हम purchase में से deduct करके show करते है क्योंकि वो हमारे goods जल गए 7,000 जितना insurance company ने claim accept करा उसको हम asset site पे show करते है और 3,000 जितना हमारा claim accept नहीं हुआ मतलब नुकसान हो गया उसको हम अपने profit and loss account में show करते है तो इसमें आपको 3 जंगा पर posting करनी पड़ती है इस बात का ध्यान रखना है देख लेते हैं एक demo तो माल लेते हैं goods हमारे जल गए और हमें इसकी posting करनी है अपने financial statements के अंदर तो कैसे posting होगी purchase में से हम goods lost by fire को minus कर देंगे जो भी total loss हुआ था जैसे 10,000 का फिर उसमें से जो भी हमारा loss था 10,000 का और हमें 7,000 claim के receive हो गए थे तो वो हम minus करके सिर्फ 3,000 का ही नुकसान यानि की loss not covered अपने P&L में debit कर देंगे तो 3,000 रुपे हमारे profit and loss account में debit हो जाएंगे अब बचे 7,000 जो insurance company ने हमारा claim accept कर लिया था उस 7,000 को हम अपने balance sheet में asset side पे show कर देंगे यानि की हमारे को insurance company से 7,000 रुपे का claim मिल जाएगा और अगर actual में वो claim के पैसे हमें receive ही हो जाएं तो फिर आप insurance company को हटा कर उसकी जगा cash भी लिख सकते हो तो इस तरह से आपको अपनी presentation करने पड़ती है अगर आपके goods जल जाते हैं जलने के बाद फिर insurance claim accept हो जाता है और insurance claim accept होने के बाद अगर पैसे मिल जाते हैं तो इसका treatment ये करना है अब next adjustment है वो भी ध्यान से देखना goods used in making fixed asset कई बार हम अपने goods को किसी fixed asset को बनाने में इस्तमाल कर लेते हैं जैसे आपके बाद कुछ लकडियां थी हैं या कुछ goods थे उनसे आपने furniture बना लिया तो इस adjustment को भी कैसे deal करना है आपको पता होना चाहिए क्योंकि हमारे goods चले गए हमें छोड़ कर तो हम उन goods के cost price को purchase में से minus कर देंगे और क्योंकि हमने उनसे fixed asset बना लिया तो हम अपनी balance sheet के asset side पर उस fixed asset की value में उतने amount से value को add कर देंगे जितने amount का हमने fixed asset और बना लिया तो basically आपकी purchase कम हो जाएगी और आपके fixed asset की value बढ़ जाएगी तो ये आप goods used in making fixed asset के time पर कर दोगे इसी तरह एक और adjustment है goods withdrawn by proprietor अब proprietor अपने घर के ले सामान लेकर चला गया तो बहुत ही simple point है अगर proprietor अपने घर के ले सामान लेकर चला गया तो इसका मतलब हमारा सामान हमें छोड़ कर चला गया तो आप सबसे पहले तो purchase में से इन goods की cost price को minus कर दोगे तो यानि की goods कम हो गया और क्योंकि proprietor इसको लेकर गया यानि की ये हमारे लिए drawings है तो drawings को क्योंकि आप capital में से deduct करते हो तो same आप यहाँ पर capital में से drawings को deduct करके show कर दोगे तो ये आपके हो गये goods withdrawn by proprietor for personal use इसी तरह next adjustment देखो cash withdrawn by proprietor अब अगर proprietor ने cash withdraw करा यानि की वो पैसे लेकर गया तो ये भी है तो drawings ही तो इसको balance sheet में हम कैसे deal करेंगे क्योंकि ये drawings है तो ये हमारे cash को कम कर रही है तो asset side में से cash में से हम minus कर दोगे और drawing का nature capital को कम करने का होता है तो इसी ले इसको आप capital side से भी minus कर दोगे तो basically cash अगर हम withdraw करते हैं for personal use तो आपका cash भी कम हो जाएगा और आपकी capital भी कम हो जाएगी तो ये हो गया cash withdrawn by proprietor इसी तरह एक और adjustment है fixed asset withdrawn by proprietor अब इस बार proprietor कोई fixed asset machinery वगर अपने घर ले गया तो उस case में हम क्या करेंगे तो इसका भी nature drawings की nature का है तो इस adjustment को करने के लिए पहले तो आप fixed asset की value में से amount minus कर दोगे क्योंकि fixed asset हमारा चला गया और इसका nature क्योंकि drawings का है तो आप इस drawings को अपने capital की value में से भी less कर दोगे तो ये आपकी simple adjustment हो गई fixed asset withdrawn by proprietor अब इसका एक ultra adjustment भी आ सकता है कि fixed asset brought in by proprietor from his home proprietor कोई fixed asset अपने घर से ले कर आ गया तो वैसे logically भी और रटने के तरीके से भी पुराने वाले का just ultra हो जाएगा तो अब कोई fixed asset हमारे business में आया तो इसका मतलब हमारा fixed asset भढ़ गया और proprietor कोई चीज अपने घर से लाया इसका मतलब उसका business के प्रती capital भी भढ़ गया तो इस adjustment को करने के लिए आप क्या करोगे fixed asset में उतने value को जोड़ दोगे और capital में भी उतने value को जोड़ दोगे simple adjustment next बहुत ही important take adjustment है इसका नाम है goods sent on approval या sale or return basis इसमें कई बार क्या होता है इसका पहले कहानी बता देता हूँ हम कुछ goods अपने customer को भेजते हैं और उसको कहते हैं कि तुम 10-15-20 दिन इसको अपने पास रखो इसको इस्तमाल करो अगर तुमें पसंद आए तो फिर approve कर देना अगर पसंद ना है तो वापस भेज देना अब कभी-कभी क्या होता है कि हम goods भेज तो देते हैं customer को लेकिन ना उसने approve करा ना उसने वापस करा बस उसके घर पे पड़े हैं अब हम इंतजार कर रहें कि यह phone करेगा कि भाई तुझे पसंद भी आये हैं कि नहीं लेकिन उसने कुछ नहीं बताया तो इस adjustment को कैसे deal करते हैं बहुत ही ध्यान से सुनना थोड़ी सी complicated है पर ध्यान से सुनोगे तो समझ आएगी हमारे को sales की value में से जितने amount के goods हमने approval वाले sale की तरह भेजे हैं उसे deduct करके दिखाना पड़ता है यानि उसकी sale price को हटाना पड़ता है हम कहते हैं वो हमारी sale नहीं है क्योंकि अभी तक goods approved नहीं हुए तो अगर goods approved नहीं हुए और वो अभी तक sale नहीं है तो इसका मतलब माना ये जाता है कि वो goods अभी भी हमारे unsold है और unsold goods को हम अपना closing stock मानते है तो इसी लिए जो goods अभी तक approved नहीं हुए हम उन्हें sale में से minus करते है और हम उन goods को अपना closing stock मानते है तो closing stock आप जानते हो अल्रेडी कि कहां कहां record करा जाता है तो closing stock record करा जाता है trading account में और asset side तो इस पूरी complicated adjustment को करने के लिए देखना द्यान से screen पर पहले हम अपने sale price को यानि sale को मानते हैं कि नहीं हुई तो sale में से sale value कम कर देते हैं और simultaneously debtor में से भी sale value कम कर देते हैं तो हम मानते हैं हमारी sale नहीं हुई तो ये तो हो गया वो part और जो goods हमारे अभी तक sale नहीं हुए यानि unsold है उनको हम अपना closing stock मानते हैं तो इसलिए उन goods को हम अपने closing stock में जोड देते हैं और साधी साथ asset side पर भी इसलिए balance sheet में भी closing stock को जोड देते हैं तो इस adjustment में basically आपको 4 treatments करने हैं मैं repeat करना हूँ ध्यान से सुनना क्या-क्या sale price को sales में से minus करना है और debtors में से minus करना है और उन goods की cost price को closing stock में add करना है trading account में और asset side में भी closing stock में add करना है तो ये पूरा treatment होता है goods sent on approval basis का अब इसके बाद एक और important adjustment है manager commission manager commission का मतलब यह होता है कि हम अपने business में sales करते हैं sales के बाद हमें मुनाफ़ा होता है तो हम अपने manager को यह कहते हैं कि देखो अगर हमें जतना ज़ादा net profit होगा तो उस net profit का हम तुमें कुछ commission देंगे 5% 10% और अगर profit नहीं हुआ loss हो गया तो हम तुमें कोई commission नहीं देंगे सीधी बात है सीधा logic है तो कई बार manager को हम commission भी देने की बात करते हैं अब इसमें question की language के हिसाब से दो cases बन जाते हैं कई बार लिखा होता है कि manager commission before charging such commission कई बार लिखा होगा manager commission after charging such commission तो पहले तो treatment समझते हैं हम manager को commission देते हैं तो ये हमारे लिए एक नुकसान है हमारे लिए expense है तो इसीलिए इसको P&L account में debit करते हैं दूसरा माना है जाते है कि अभी तक हमने उसको pay नहीं करा यानि कि अभी तक outstanding है तो इसीलिए इसको balance sheet के अंदर हम liability side पर भी show करते हैं तो ये तो हो गया इसका treatment लेकिन question की language के हिजाब से कि before charging such commission है या after charging such commission है तो आपकी calculation का तरीका बदल जाता है यानि कि आपकी value का answer change हो जाएगा वो कैसे अगर लिखा है normally before charging such commission तो आप अपने net profit को multiply करोगे rate upon 100 से और अगर लिखा है after charging such commission तो आप अपने net profit को multiply करोगे rate upon 100 plus rate से तो ये भी हमने वैसे सवालों में कर रखा है पर इसी इसको याद रखना Then एक और adjustment है interest on capital तो कई बार proprietor जो business में capital निवेश करता है उस पूंजी के बदले में business उसको interest देता है तो that is a simple adjustment interest on capital तो ये firm के लिए एक खर्चा है तो इसी लिए P&L account में debit side पर आता है और ये proprietor की capital को भड़ा देता है तो इसी लिए balance sheet के अंदर हम इसको capital के अंदर ही add करके present कर देते हैं हलाकि ये आप class 12 के अंदर भी पढ़ते हो और तब ज़्यादा detail में सीखते हो पर अभी के लिएकर question पूछ ले interest on capital तो P&L account में debit side में और capital में add करके show करना है फिर बिल्कुल इसका opposite एक और adjustment interest on drawings कई बार drawings पर भी interest charge किया जाता है और proprietor से ले लिया जाता है तो firm के लिए interest on drawing एक तरह से income होती है क्योंकि firm ये proprietor से लेती है तो इसलिए इसको P&L account के credit side पर लिखा जाता है यानि कि firm के लिए income है और इसका nature है drawings को भढ़ाने का यानि कि ये भी drawings की तरह होती है तो इसलिए ये capital को कम कर रही होती है तो हम इसको balance sheet में capital में से deduct करके show कर देते हैं तो ये हो गई छोटी सी adjustment interest on drawings की फिर एक adjustment question बोल सकता है कि आपने कुछ amount general reserve में transfer करा ऐसा बोल देता है बहुती rare adjustment है अगर आ जाए तो उस case में क्या करना है तो अगर हम अपने profit में से कुछ हिस्सा general reserve में transfer करते हैं तो उस हिस्से का मतलब है कि आपका profit कम हो गया तो इसीलिए आप अपने profit and loss account में उसको debit side पर show करते हो क्योंकि आपके profit कम हो रहे हैं और general reserve जो होता है it is as good as profit only या net profit only तो ये भी balance sheet के अंदर liability side पर present कर दिया जाता है जैसे हम capital को या जैसे हम net profit को present करते हैं तो अगर question बोल दे कि general reserve हो गया तो आप इसको P&L account में debit करना और balance sheet के liability side में अलग से show कर देना इसके बाद दो बड़ी ही चटपटी adjustments हैं एक है income tax और एक है life insurance premium तो ये adjustment अगर आईं तो दोनों को याद रखना income tax मानाएं जाता है कि proprietor हमेशा अपना pay करता है personal और इसी तरह life insurance premium भी मानाएं जाता है कि proprietor अपनी life का करवाता है personal तो इन दोनों adjustments को आपको हमेशा हमेशा drawings की तरह treat करना है और drawings का treatment आप जानते ही हो कि drawings के लिए क्या करा जाता है तो वो same treatment आप करोगे जो आपको drawings का करना है यानि कि इन्हें आप capital में से subtract करके show भर होगे because these are treated as drawings तो अगर ये दोनों item आपको trial balance में दिखाई दे तो आप उस पर whitener लगा कर drawings लिख लेना सबसे best तरीका because इन दोनों को हम drawings treat करते हैं फिर एक adjustment है बड़ी unique goods in transit goods in transit का मतलब होता है कई बार हमारे goods अभी रास्ते में है अभी हमारे office तक या हमारी factory तक पहुचे नहीं है तो इन goods को हम बोलते है goods in transit तो ये सिर्फ डराने के लिए adjustment आईगी इसका treatment बहुत simple होगा goods in transit basically हमारे as good as closing stock ही होते है तो इसका treatment 100% same closing stock वाला ही होता है तो आप इसको trading account के credit side में closing stock में जोड़ दोगे या अलग से भी लिख दोगे और similarly balance sheet में भी asset side में closing stock में जोड़ दोगे या अलग से भी लिख लोगे तो नाम से डरना नहीं है goods in transit का मतलब है goods अभी रास्ते में हैं तो चाहे रास्ते में भी हो these are हमारे goods only तो इनको हम अपना closing stock ही मानेंगे तो इसका treatment आप same as closing stock ही कर देना तो ये था बच्चो आज के हमारे इस lecture में I hope आपको पूरा video lecture अच्छे से समझ आया होगा मुझे please comment करके बताना कि आपको इस topic में कौन-कौन सी चीज़े आसान लगी या कोई मुश्किल चीज़ जो आपको इस lecture में लगी तो वो भी please मुझे mention करके नीचे जरूर बताना क्या बच्चो के 5 number कट जाएंगे boards में किस बात के मतलब जब ये पढ़ाई के अलावा break लेते हैं तो Instagram पर time waste करते हैं और अभी तक मेरे को follow नहीं कर रहें तो ठीक है बच्चो के कटने तो 5 number क्या होता है और कल को जब ये पढ़ लिखके अच्छा college जाएंगे अपना professional circle भढ़ाना होगा तो LinkedIn पर भी अभी मेरे को follow नहीं कर रहें तो ठीक है इनका circle छोटा रहे जाएगा मुझे क्या है motivation चाहिए है हाँ बच्चो को तो motivation के लिए मेरे tweet तो follow करते ही होंगे क्या नहीं करते तो ठीक है बच्चो की मरजी इनके number भी कटेंगे ना इनको motivation मिलेगी ना इनका professional circle बढ़ा होगा ठीक है कोई बात नहीं